सौन सीटें मागी लेकिन मिली सिर्फ एक सेट शिफपार और अखिलेश में दिखा मन मुटा फिर भी चुनावी लडाई में साथ उत्रे चाचा भतीजे जस्वन नगर सीट से चुनाव लड़ेंगे शिफपाल यादव आपकी बार या चाचा का साथ भतीजे को जिता पाएगा कि क्या कहता है शिफपाल यादव का राजनेतिक भाविश्य देखे सिर्फ धर्म ज्यान पर नमस्कार धर्मियान के दर्शकों का एक बार फिरस्व स्वागत है हमेशे की तरह मैं हूँ आपके साथ कवितरा न और मेरे साथ अचारिय राकेश चत्रवेदी जी नमस्कार दर्शकों चाचा भतीजे की जो राहें अब तक अलग-अलग हो चुकी थी लेकिन इस बार वो राहें एक हो गई है और वो इसलिए 2022 का यूपी चुनाव जो जीतना है और योगी को जो हराना है हम बात कर रहे हैं अखिले शियादव की और शिफपाल यादव जी की जी हाँ इस बार साल 2017 के चुनावों के बाद से और अपनी अलग सी बना दी प्रगति शिल्फ पार्टी लेकिन अब चाचा भतीजे की यहीं जोडी एक हो गई है और इस बार अखिले शियादव ने उन्हीं की परंपरागत सीट जस्वन अगर जी हां इतावा की जस्वन अगर सीट से उन्ह से लेकिन इस बार कि वह जीत पाएंगे समाजवादी पार्टी का पर्चम जीत का पर्चम क्या वहां लहरा पाएंगे उनका राजने तक भविश्य क्या कहता है उनके पीछे की घ्रह दशाएं क्या कुछ कहती है तमाम सवालों पर आज हम बात करेंगे जानेंगे उनके जानने चाहंगे शिफपार यादव समाजवादी पार्टी कुन्बे से आते हैं परिवार के सदसी हैं सबसे बड़ी बात है जो उनकी सीट है इटावार की जस्वत नगर सीट वहां से वह पांच बार विधायक रह चुके हैं मुलायम सिंह यादव यहां से साथ बार विध लिए बहुत महत्पूर और हमारे लिए भी शिफाल यादव की कुण्डली जो है वह मिथुल लगन की कुण्डली आती है और लगन में ही गुरू और केतु की युति आती है एक एक करके हम बढ़ेंगे और अपने आप कुण्डली ही उनके राजनीतिक भविस्य को भी दर गुप्त रहते हैं और जिस भी जगह जिस भी संस्थान जिस भी संस्था के साथ यह जुड़े रहेंगे चाहे वह पार्टी हो चाहे कोई कंपनी हो और्गनाइशन हो परिवार हो वहां ये अंदर ही अंदर अपने आप में एक गुप्त शक्ति को विक्षित करने में लग या कहलें कि ऐसे ब्यक्ति जो है ये एक अलग प्रविर्थ के इंसान होते हैं और गुप्त रूप से शक्तियों का भंडारण या संचरण करते हैं इनका भी ब्यक्ति तो अगर भारती राजनीत में जो कोई सिवपाल यादाओ को जानता है वह सब जानते हैं कि यूपी में अगर कहा जाता है कि माफिया को अगर कोई हैंडल करता है तो वह सिवपाल यादाओ की काबियत है और हमेशा से देखिए जब भी सपा सरकार में रही है तो सबसे कमाउ और सबसे धाकर मिनिश्ट्रीज के पास रही है यह हमेशा प्रभाव नेता जी के बाद दूसरे बैक्तित वैसे हैं जो हमेशा गुप तरूप से इतनी सकतियां लेकर रहे हैं और ये हमेशा से इतनी सक्ति रखते हैं कि नेता जी के बाद ये हमेशा इतनी अपने आप मेहमियत पार्टी के लिए रखें कि कभी भी ये उथल पुथल पार्टी के संडचना में भी कर सकते हैं। ये उसके साथ बढ़ते हैं। दूसरी चीज इनकी कुंडली में दसंभाव जो की मीन क्राशिका है और इसके स्वामी गुरु हैं। लेकिन वहां पर शूरी बुद्ध एक साथ बैठा हुआ है। ये अतिके ब्यापारी हैं। हर चीज में यह लाभ हान देखते हैं। यह चु यह हान इलाभ दोनों देखते हैं। इस तरीके का व्यक्तित तो इनका है। अब उसके बाद आता है सब्तम में राहु और द्वादस का मंगल। द्वादस के मंगल के साथ हमेशा आपको हमने कहा है कि केतु और मंगल जब रहता है। केतु धर्म के नाम पर एकदम से आपक गुप्त शक्तियों का और कहलें कि जैसा कि हमने राजा भया की कुंड़ी में कहा था कि वह एक रूप से शक्ति संरचना करता है। कि मंगल जो है वो सेनापती के रूप में है। और द्वादस भाव में रहकर ऐसे व्यक्तियों के अंदर हमीशा से अपने शक्ति का प्रद शक्सियत रहे हैं जो की किसी के सामने जहुकने में विश्वास नहीं किया उनहीं। जुकाने में विश्वास उन्होंने किया है कविटाजी। और यही इस वर्स भी रहा है। अगर आपने देखा होहाए फिर और उठे है फिर अपनी केंद्री ये शक्तियां गूमती है अब केंद्री शक्तियों का मतलब यहां पर उस पार्टी की उस संस्ता की हो गए तो इस बार भी सिवपाल यादव बहुत महत्पूर कड़ी है और अगर वह सपा के बैनर पर लड़ रहे हैं उनके चुनाव पर लड़ रहे हैं तो जाहिर स जानना चाहती हूं कि अगर हम 2017 की तस्वीर देखें वहां चाचा भतीजे की जो तकरार थी और इसका नुकसास समाजादी पाटी को छिलना पड़ा ठीक है और अब यह दोनों एक हो गए हैं सीट भी इनको मिल गए मतब जिस सीट से चुनाव लड़ेंगे तो मैं आप से ज कोई एंटी है या फिर इनके अचार विचार नहीं मिलते हैं मतलब इन दोने के बीच के ट्यूनिंग कैसे रही है देखें अखिलेस यादों और शिवपाल सिंग्यादों की कुनली में एक बहुत बड़ी समानता है अखिलेस यादों की कुनली में दसंभाव में केतु हम से सक्ति के प्रदर्शन के रूप में लेता है देखे 2017 का अगर आपने जिक्र किया है तो 2017 में साक्षात इन्होंने दिखाया अखिलेस यादों को कि समाजवाधी पार्टी की नेता जी के बाद आधी शक्ति हम हैं और वह सबने माना सबने देखा और यह अगर 2022 की हम बात करें तो इस बार भी उन्होंने पूर्ण भूम का ऐसी वनाई कि पार्टी और संस्था के लोगों ने उन्हें मनाया या कहले जो भी अंदर उनी चीजें चली हो लेकिन कुंडली से जो मैं बता रहा हूं वह यही है कि यहां पर शिवपाल यादों की जीत हुई है और शिव यह दोनों के ग्रहों में देखें दोनों के ग्रहों में विभिन्दता इसलिए आजाती है कि दोनों के अंदर सीर्स पर बैठने की चाह है तो जब भी इस तरीके के दो व्यक्तितों एक परिवार में एक कुप में जब आएंगे कुंडली से तो वहां ठकराव होगा यह ची एक ही की होती है जिसके ग्रह मजबूत रहेंगे उसके हाथ में चावी आएगी यही चीज सिवपाल के हाथ इस समय अब लगी है एक बार फिर से हो 2017 के बाद अपने प्रभुत को अपने शक्ति को एक बार फिर से स्थाफित करने में समाजवादी पार्टी में काम्याब हुए हैं और वहाँ पर मुलायम सिंग यादव जी की और शिवपाल यादव की अपनी पुरानी मनपसंद सीट का मिलना उनकी सबसे बड़ी जीत है कविता जैसे कि अपने कई बार अखलेश आदव की कुंडली के अनेलिसिस किया है क्योंकि अपने ही उनके सबसे बड़ी चुना अखलेश आदव को मुख्य मंत्री तक पहुंचानी के लिए शिवपाल यादव की क्या एहम भूमिका आप इसमें बता सकते हैं देखे कविता जी हमारी जो भविश्वानी रही है इस बार कुछ ग्रहीय संयोग के बस बहुत हद तक करीब आते आते सत्ता के अखलेश यादव चूकेंगे लेकिन आपने जो प्रश्ण किया वह पूर्ण रूप से सार्थक है और शिवपाल यादव का अखलेश यादव या समाजवादी पार्टी के साथ यहां हम अखलेश यादव के साथ नहीं कहेंगे हम समाजवादी पार्टी के साथ इसले कहेंगे क्योंकि पार्टी ने उन्हें मनाए पार्टी की विचारधारा से वाये हैं अब यह जाहिर सी बात है सिवपाल यादो का आना पार्टी के लिए स्रक्तिका केंद्र होगा और समाजवादी पार्टी इस चुनाव में मजबूती से आएगी और यह फाइदा कविता जी इनको आने वाले समय में होगा और अगर इस बार यह सक्तियां बढ़कर और साबित होती है यह वो थामिसा कहते आए है यह नेता जी कहते आए है मुलायम सिंग्यादा जी और पार्टी के लोग भी यह कहते आए है और सायद यह 2022 का एलेक्शन सिद्ध कर देगा कविता जी चले जाती जाते वह सबसे ही जाना चाहूंगी कि जस्वन नगर सीट से शिपार यादव की जीतने के किती संभावना है देखे जस्वन नगर सीट से और ग्रही दिश्टिकोंड से कविता जी और जो तिथी है रिजल्ट की उस तिथी के ग्रही संतुलन को देखते हुए हम कहते हैं कि इनके जीत की संभावना 90 प्रतिशत बनती है और 90 प्रतिशत यह जीत हासिल करते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं चले तो राकेश शत्रवेदी जी ने तो हविश्वानी कर दी है शुपाय यादव जी की जीतने की और क्या वो इस बार इससीट से फिर से इतमाजवादी का समाजवादी पाटी की जीत का पर्चम नहरा आप पाते हैं या नहीं काम्याब हो पाएंगे या नहीं यह तो देखिए अब रिजल्ट सी बता पाएंगे और इसी किसाम मुझे और चत्रवेदी जी को दीजे जागत नमस्कार नमस्कार